मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है गुरुवार यानी कि 10September2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 आश्विन मास कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि। अष्टमी तिथि आज रात के दस बजकर सैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद नौवीं तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है रोहिणी। रोहिणी नक्षत्र आज दिन के दस बजकर चालीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद मृगशिरा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत और त्योहार में आज है जीवित पुत्रिका व्रत। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाइए और आज का पंचांग आप विस्तार से वहां पे जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए आज शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है, यानी कि आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। तो इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी एक ही वीडियो में एक ही जगह आपको मिलने वाली है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए, संपूर्ण वीडियो का लाभ उठाइए। वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक तो जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में यानी कि कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालते चलते हैं ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पे पूरा का पूरा राशिफल ही निर्भर करता है। आज मंगल मेष राशि में, चंद्रमा वृष राशि में, राहु मिथुन राशि में, शुक्र कर्क राशि में, सूर्य सिंह राशि में, बुध कन्या राशि में, गुरु केतु के साथ आज धनु राशि में, शनि मकर राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा। परिवारजनों का स्नेह भी आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग किन्हीं किन्हीं जातकों के लिए आज बन सकते हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। जहां कहीं भी जाएंगे आपके काम भी बनेंगे। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपके प्रसन्न रहेंगे। जो भी आपके सीनियर हैं वो आपके काम से खुश रहेंगे। रुके हुए और फंसे हुए कार्य आपके आज पूरे हो सकते हैं। वाणी पर अपने नियंत्रण रखें, ज़्यादा आत्मविश्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, इससे आपके काम बिगड़ सकते हैं। आज आपको अपनी बातें किसी से शेयर करने का मन करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव बहुत ही सोच समझ कर करें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो पैसे कमाने के नए मौके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी। तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें, अपने व्यापार के लिए पैसे बचा के रखें और अपने व्यापार पर ध्यान दें।
विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करने वाला दिन है। ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति हो पाएगी। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में आज आपको थोड़ी सावधानियां बरतनी चाहिए। मौसमी बीमारियां या फिर महामारी से किन्हीं किन्हीं जातकों को परेशानी हो सकती है। प्रेम संबंध की बात करें अगर तो आपके जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। उनके किसी व्यवहार से, उनके किसी कार्य से आपको दुख हो सकता है। खास करके शादीशुदा लोगों को तो ज़्यादा सावधान आज रहना चाहिए। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा। आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे हो सकते हैं। अपने आक्रामक रवैये की वजह से आप परेशान भी रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल भी ना लें। नौकरी करने वाले जातकों के आज अपने सीनियर के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो इसमें आपको सावधानी निश्चित तौर पे बरतनी चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है, तो निवेश फिर भी सोच समझ कर ही आपको करनी चाहिए। किसी अनुभवी लोग की सलाह से ही करनी चाहिए। आपके पैसे लग रहे हैं तो सुनिश्चित जरूर करें कि अच्छे जगह पे लगे और उससे आपका फायदा हो। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने भोजन पर ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी से आपको सम्मान की प्राप्ति मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन आपका मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट येलो कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नजदीकी दोस्तों और प्रेमी जनों से मदद मिल सकती है। किसी अगर बुजुर्ग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान हो सकता है। आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीजें भी सिखा सकती है। आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है, तो अपने गुस्से पर नियंत्रण जरूर रखें। आत्मविश्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी आज रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान भी मिलेगा।
बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज व्यापार करने वाले जातकों के आय में कमी आ सकती है। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में लेने से बिल्कुल बचें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। आज आपकी खर्च भी बढ़ेगी, तो फिजूल खर्चों पे खास करके आपको नियंत्रण जरूर रखना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, थकान हो सकती है, नींद में कमी भी आ सकती है, पुराने रोग आपको परेशान आज कर सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन आपका खुशियों से भरा रह सकता है। प्रेमियों के लिए आज का अच्छा रहने वाला है, अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं। और विवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव भी आ सकते हैं। आज के लिए लोहे के बर्तन में कुछ खाना पकाते हैं, खाना खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पाँच रहने वाला है। बात करेंगे अब कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से आपको बिल्कुल बचना चाहिए। अगर जरूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह करके ही कोई बड़ा फैसला लें। कामकाज में आपको आज सफलता मिलेगी। कोई पुराना दोस्त भी आपको आज मिल सकता है। आपके संतान को कष्ट भी हो सकता है, तो उसका ध्यान जरूर रखें। किसी मित्र से आपकी अनबन हो सकती है, तो अपनी वाणी पर नियंत्रण भी रखें। परिवार के साथ किसी प्रकार के धार्मिक कार्य या धार्मिक यात्रा करने के योग बन रहे हैं, तो अगर ऐसा योग बने, संयोग बने तो निश्चित तौर पर कीजिए, इससे पुण्य की प्राप्ति होती है आपको। बात करें व्यापार और धन की, तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। आज कहीं निवेश करेंगे तो आप फायदे में रहेंगे। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बेहतर भी रहेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों को आज पढ़ाई को लेकर थोड़ी चिंता और निराशा रह सकती है, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता आपको तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां आपको रह सकती है, तो अपना ध्यान निश्चित तौर पर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपकी कई तरह की इच्छाओं की पूर्ति भी करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी। आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए अच्छा दिन है, बहुत सारे कार्यों को आप खत्म भी कर पाएंगे। अपने कार्य में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। अपने काम को लेकर अगर आप संकोच में नहीं रहेंगे तो उसका फायदा आपको भी होगा। आज हो सकता है आपको प्रभाव अपना जमाने के लिए कहीं पर झूठ भी बोलना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में भी रुचि ले सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, इससे आपको हानि हो सकती है। आज आपके पैसे ज़्यादा अपेक्षाकृत खर्च हो सकते हैं। लापरवाही और संकोच में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, इससे आपको आपके करियर में हानि होगी। अपने व्यापार में अगर योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको फायदा होगा।
बात करें विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अनुकूल रहने वाला है, मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें, ठंडी चीज़ें खाने से बचें। बात करें प्रेम संबंध की, तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुख में रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए, क्योंकि उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। अविवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में आज सफलता मिलेगी। प्यार के इजहार करने के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर बेसन से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहने वाला है। बात करेंगे अब कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा करने की जरूरत है। अचानक से कहीं यात्रा पे जाने के योग बन सकते हैं। कामकाज में भी आपको सफलता मिल सकती है। ऑफिस में, फील्ड में आपको अपेक्षाकृत ज़्यादा समय बिताना पड़ सकता है। आज कुछ नकारात्मक सोच भी आ सकती है, तो नकारात्मक सोच से बचें, इससे आपके काम बाधित हो सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीज़ों में बढ़ोतरी होगी। व्यापार में मुनाफा संभव है। नौकरी करने के लिए भी अनुकूल स्थिति आपकी बनी रहेगी। अपने व्यापार में वृद्धि भी आप कर पाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको अच्छे से मेहनत करना होगा। मेहनत के साथ साथ अच्छी प्लानिंग करनी होगी, तभी आपको सफलता इसमें मिलेगी। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा रह सकता है, ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है आपको, लेकिन मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको उतना ही प्राप्त होगा। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं, लेकिन भोजन संबंधी अगर कोई दिक्कतें हैं तो वह खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में तो बिल्कुल भी ना पड़े, लड़ाई झगड़े भी आपके हो सकते हैं। आज आज के दिन चने की दाल खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद करेंगे तो उसका फायदा कहीं ना कहीं आपको भी होता हुआ दिखेगा। किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग बन रहे हैं। कुछ क्षेत्रों में नई शुरुआत भी संभव है। परिवार की सुख और सुविधा में विस्तार संभव है। संतान की तरफ से आपको थोड़ी चिंता लेकिन रह सकती है, खास करके संतान की गतिविधियों से। तो जरूर सुनिश्चित करें अपने संतान की गतिविधियों को, ध्यान दें कि उसकी संगति कैसी है, कैसे लोगों के साथ उसका मिलना जुलना है, पढ़ाई पे ध्यान दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, पढ़ाई में रुचि किस विषयों में है, उसको उसी अनुसार मोड़ने की कोशिश करें, इससे आपको सफलता मिलेगी।
वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो किसी से भी ऐसी स्थिति ना आने दें, विवादों से आपको बचना चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जानें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं। पैसे के लेन देन में किसी के झूठ के कारण आपको नुकसान हो सकता है, तो इसका ध्यान रखें। अटका हुआ धन कोई प्राप्त हो सकता है। व्यापारिक यात्रा के योग भी बन रहे हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको निश्चित तौर पर होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा। जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट येलो कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों को आज समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम भी पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद भी मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे। कुछ पुराने मामले आपके सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से खेल भी सकते हैं, तो ऐसे लोगों से सावधान रहें। संतान के सुख में वृद्धि होगी। मित्रों का सहयोग भी आपको आज प्राप्त होगा। बिना वजह वाले विवादों से बिल्कुल बचें। दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बना रहेगा। दिन भर खुश रहेंगे और प्रसन्न भी रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर भी होगी। बात करें विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है, तो अपने मेहनत पर बिल्कुल ध्यान दें और ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सफलता की प्राप्ति भी आपको हो पाए। स्वास्थ्य की बात करें तो पुराने रोग खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में आज चोट लग सकती है, तो संभल कर रहे हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा। घर में खुशी का माहौल भी बना रहेगा। आज के दिन अगर उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है, जिसके कारण आपका मूड भी खराब रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि भी बढ़ेगी। आपको सलाह दी जाती है कि आज किसी भी मामले को हल्के में ना लें। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुश भी रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आय के साधनों में बढ़ोतरी भी होगी। बिजनेस पार्टनर की मदद से आपके व्यापार में आपको लाभ होगा। मकान या भूमि संबंधित कार्यों में थोड़ी चिंता आपकी रह सकती है। आज बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा रह सकता है। ज़्यादा मेहनत का आपको कम फल प्राप्त हो सकता है, फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए आपको। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम प्रस्ताव आपके विफल हो सकते हैं। विवाद होने की पूरी संभावना बन रही है, तो प्यार के इजहार करने से तो बिल्कुल ही आपको आज बचना चाहिए। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजना सफल हो सकती है। दिन भर आप व्यस्त रहेंगे। आज अपना काम पूरी एकाग्रता के साथ भी आप कर पाएंगे। दोस्तों के तरफ से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। संतान से सुख मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन आपकी आज बढ़ सकती है। साथ ही धैर्य में कमी भी आएगी। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार भी संभव है। बात करें व्यापार और धन की, तो व्यापार और निवेश में धन हानि की संभावना बन रही है, तो सलाह विचार करके ही कुछ कार्य करें। अचानक से धन लाभ की संभावना भी बन रही है। साथ ही आपके खर्च भी आज बढ़ सकते हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की। आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन पिता के स्वास्थ्य से आपको थोड़ी चिंता रह सकती है। उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो अविवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध आज उजागर हो सकते हैं। साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है। जीवन साथी से आज हल्की नोकझोंक की संभावना बन रही है। आज के लिए गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर ज्यादा भरोसा करने से आपको बचना चाहिए। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी। मकान, जमीन जायदाद से संबंधित मामले आपके सुलझ सकते हैं। नए लोगों से दोस्ती हो सकती है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ कहीं ना कहीं निकाला जा सकता है, तो अपनी वाणी पे नियंत्रण जरूर रखें। जो भी बोलें सोच समझ कर बोलें। घूमने फिरने के योग भी आपके लिए आज बन सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं अगर निवेश करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्चित तौर पर लें। खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आपकी चिंता भी आज बढ़ सकती है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों की रुचि आज पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानियां आपको रह सकती है, तो अपने भोजन का ध्यान जरूर रखें। कोई पुरानी बीमारी भी आपको परेशान आज कर सकती है, तो अपना स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के प्रति आप सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान जरूर करें। साथ ही आने वाले दिनों की अगर महत्वपूर्ण कामों की योजना उनके साथ शेयर करेंगे, बातें उनके साथ डिस्कस करेंगे तो उनको भी अच्छा लगेगा। आज के लिए चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे, आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करें मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कलह सुधारने में आज आपको सफलता मिलेगी। पुराने विवाद और परेशानियां आज खत्म हो सकते हैं। सोचे हुए काम भी आपके पूरे होंगे। किस्मत का साथ भी मिलेगा। कुछ लोगों के साथ आपके मनमुटाव भी हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को सावधानी पूर्वक और नियंत्रण में चलाएं। दुर्घटना के योग बन रहे हैं तो आपको थोड़ा संभल कर आज रहना चाहिए। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें। आज आपके खर्च भी बढ़ेंगे। बात करें विद्यार्थी की, विद्यार्थियों की मेहनत आज सफल रहेगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आ सकता है, थकान और आलस्य भी बना रहेगा। मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी रह सकती है। आज बात करें प्रेम संबंध की, तो जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। पति पत्नी के बीच कोई अच्छी समझ बनी रहेगी। आज के लिए बेसन से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के नौ बजकर दस मिनट से लेकर दस बजकर चौवालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के एक बजकर इक्यावन मिनट से लेकर तीन बजकर चौबीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल दक्षिण दिशा में, दक्षिण दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें। शुभ खाद्य आज का रहने वाले जीरा, जीरे का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।